हेलो एवरीवन, कैसे हैं? I hope आप लोग ठीक होंगे। न्यू tips न्यू है के साथ आ गई हूँ फ्रेंड्स। तो आज का tips बहुत ही यूज़फुल होने वाला है। बहुत ही कमाल कमाल का tips लेकर आए हूँ फ्रेंड्स रोज़ की तरह। घर और किचन के काम तो आप डेली ही करते हो। tips एंड ट्रिक से किया जाए तो मुश्किल से मुश्किल काम आसान हो जाता है। और बहुत ही खुशी का बात तो ये है कि बाहर से हमें एक रुपया भी खर्चा नहीं होता है। हमारा काम जो है घंटों का काम मिनटों में हो जाता है। तो फ्रेंड्स थोड़ा सा tips एंड ट्रिक से काम करने का थोड़ा सा ज़रूरत है, घंटों का काम मिनटों में हो जाएगा फ्रेंड्स। तो आप लोग पूरा वीडियो देखिए। पहला टिप से कुछ इस तरीके से ब्लाउज से लेकर, तो ये आप देख रहे हैं ना हैवी ब्लाउज है, इसे हमें डेली यूज में नहीं लेते हैं। तो फ्रेंड्स हमें इसको फोल्ड कर कर रख देते हैं। तो आज जो tips लेकर आई हूँ, आप कुछ ब्लाउज से जुड़े हुए हैं जो कि बहुत ही कमाल का tips है फ्रेंड्स। हमारे चैनल पर न्यू है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर भी करें। तो देखिए फ्रेंड्स होता क्या है, जब भी हम ब्लाउज को इस तरीके से रख देते हैं, क्योंकि डेली यूज में नहीं है, शादी पार्टी में जिसे पहनते हैं तो रखा हुआ रहता है, और जब भी पहनने के लिए निकालते हैं तो हुक जो है कमज़ोर हो जाता है और जंग भी लग जाता है। जैसे कि जंग लगता है उसके बाद हुक कमज़ोर हो जाता है और धागा भी कभी-कभी टूटने लगता है। हमें क्या करना है, इस तरीके से वाइट पेंट लेना है, जैसे कि एक आता है ना पेंट वाइट वाला, तो उसे हमें लेना है और इस तरीके से हमें हुक पे लगा देना है। जिस समय हम ब्लाउज सिला कर मंगाते हैं, न्यू ब्लाउज रहता है, उसी समय हम ये काम कर लेते हैं, तो ये मुश्किल का सामना नहीं करना पड़ता है। तो फ्रेंड्स करना क्या है, सारे हुक पे इस तरीके से नेल पेंट लगा देंगे ना, तो मेरा जो है हुक कभी जंग नहीं लगेगा और फिर धागा जो उसका है वो भी नहीं टूटेगा। आप ज़रूर बताना हमारे वीडियो किस कोने से देख रहे हैं। दूसरा tips है इस तरीके से रोटी से लेकर, तो देखिए सभी हाउस वाइफ रोटी बनाते हैं और रोटी बनाते समय एक परेशानी अक्सर सभी के साथ होता है फ्रेंड्स। क्या होता है, जब भी हम रोटियां दो चार बना लेते हैं तो वो बनाने के बाद ना हमारा दो रोटी तीन रोटी तो सही से बनेगा, उसके बाद क्या होता है रोटी नीचे से जलने लगता है। और जला हुआ रोटी तो किसी को पसंद नहीं है। अच्छी रोटी टेस्टी भी लगता है खाने में और जला हुआ रोटी टेस्ट ही बदल देता है और अच्छा भी नहीं लगता है। तो देखिए मेरा तवा कितना गंदा है, है ना। ये रो तवा धुला हुआ है, फिर भी हम जब रोटी बनाए हैं दो चार, उसके बाद इस तरीके से हो गया है। अब हमें करना क्या है, इस तरीके से लेना है थोड़ा सा नमक, और ये नमक लेने के बाद हमें इस तरीके से कॉटन का कपड़ा लेना है और इस तरीके से हल्के हल्के हाथ से हमें घिस लेना है। फ्रेंड्स देखिए अब रोटी बनाते समय तो हम धो नहीं सकते हैं तावे, क्योंकि हाथ भींग जाएगा, फिर रोटी बनाने में दिक्कत होगा। तो आप उस समय जब भी आपके तावा इस तरीके से जल जाए तो इस, इस tips के एक बार इस tips को यूज करते हैं ना, तो फिर आपका कितना भी रोटी क्यों ना बनाइएगा फ्रेंड्स, एक भी रोटी नहीं जलेगा और बहुत फुली फुली रोटियां भी बनेगी। तो आप देखिएगा फ्रेंड्स कि ये तावा कितना साफ़ हो जाएगा, आपको यकीन नहीं होगा कि वही तावा है। तो देखिए फ्रेंड्स कितना साफ़ हो गया है। अब यहाँ पे रोटी बनाएंगे तो बहुत ही अच्छी रोटियां बनेगी। और हाँ फ्रेंड्स चलिए अगला tips है, रोटी हम एक साथ बहुत सारे रोटी किस तरीके से बनाएं। थोड़ा सा भी ये वीडियो आप लोग को पसंद लगता आया है तो एक लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करना फ्रेंड्स, और ये ज़रूर बताना कि हमारा वीडियो किस कोने से देख रहे हैं, ताकि पता तो चले कि मेरा वीडियो कहाँ तक जा रहा है। तो फ्रेंड्स देखिए इस तरीके से हम आटे का पेड़ा लगा लिए हैं और यहाँ पे हम थोड़ा सा तेल लगा दिए हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे तेल लगा के दूसरा भी रोटी है पेड़ा बनाकर जो रखे हैं उसको भी हमें इस तरीके से डाल देना है। और फ्रेंड्स आप इस तरीके से ना तीन रोटी भी एक साथ बना सकते हैं। तो इस पर भी हम एक और रोटी इस तरीके से आटे का पेड़ा है ना वो भी हम इस तरीके से रख सकते हैं। जब फैमिली में दो चार आदमी खाने के लिए बैठ जाते हैं तो हमें रोटियां बनाने में बहुत दिक्कत होती है और सभी को पसंद होता है गर्मा गर्म रोटियां, तो सभी लोग खाने भी बैठ जाते हैं। ठंड का मौसम है, गर्मा गर्म रोटियां तो बहुत ही टेस्टी लगता है। तो हम किस तरीके से दो चार आदमी बैठ गए हैं तो एक तावा है तो हम जल्दी रोटियां नहीं बना पाते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए हमें करना क्या है, इस तरीके से हम जैसे आप देखें दो रोटी वैसे हम तीन भी डालकर बना सकते हैं। और देखिए कितने अच्छे से हमारा रोटी दोनों अलग हो जाएगा। आप सोच रहे होंगे फ्रेंड्स कि ये कच्चा रहेगा, तो नहीं फ्रेंड्स, आप थोड़ा सा तो रुकिए, देखिए ये रोटी कितना अच्छे से फूलेगी भी। आपका दिमाग में आ रहा होगा कि ये रोटी फूलेगी भी नहीं, तो आप देखते रहिए ये इतनी पतली रोटी बनकर तैयार हुआ है ना। अब मेरा रोटी सारा फूलेगा और बनेगा भी बहुत ही अच्छा रोटी। तो आप इस तरीके से जब भी जल्दबाजी हो, दो तीन फैमिली में बैठे हैं खाने के लिए, तो आप इस तरीके से इस tips के थ्रू आप सभी को खाना बना सकते हैं। और ज़्यादा फ़ायदा होता है कब, जब गर्मी का सीज़न होता है तब फ्रेंड्स हम तो इसी तरीके से बनाते हैं, क्योंकि रोटियां बनाने में तो हालत ख़राब हो जाता है, क्योंकि गर्मी इतना होता है ना और रोटियां जब भी बनाना पड़ता है तो बहुत सारा मुश्किल होता है। तो देखिए फ्रेंड्स हमारा रोटी कितना एक भी कच्चा नहीं रहेगा और मेरा सारा रोटियां जो है वो फूल भी जाएगी बहुत ही अच्छे तरीके से। तो देखिएगा फ्रेंड्स, देखिए कितने अच्छे तरीके से हमारा रोटी भी फूल गया है। और इस तरीके से आप थाली में जब देने जाओगे ना तो खाने वाले तो इतना खुश हो जाएंगे। तो है ना कमाल का tips. ये tips आप लोग को कैसा लगा एक लाइक ज़रूर करना फ्रेंड्स और कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताना। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, अक्सर सर्दी का मौसम है और सभी लोग इस तरीके से फूल बाजू वाले स्वेटर, इनर ये सब तो पहनते ही हैं और पहन कर काम भी करना पड़ता है। तो किचन में तो हर समय आप देखते हैं पानी का काम लगा ही रहता है। तो इस तरीके से हम ऊपर बार बार खींचते हैं और ये नीचे आ जाते हैं। गुस्सा तो तब आता है जब हम बर्तन धोते हैं, उस समय जब ये नीचे आ जाता है तो फिर हमें ऊपर करना में फिर गीले हाथ से ये भींग भी जाता है। तो फ्रेंड्स बहुत ही मुश्किल का काम है ये। तो देखिए फ्रेंड्स, एक tips है जो कि आपको टेंशन आप फ्री हो जाएंगे। आपको करना क्या है, इस तरीके से रबर बैंड लेना है। तो जो भी रबर बैंड है आपके पास इस तरीके से ले सकते हैं। उसके बाद जब भी आप किचन में काम करने जाते हैं इस तरीके से लगा लें और फिर ऊपर थोड़ा सा खींच कर नीचे कर लें, ताकि सामने वाले जो इंसान हैं उनको ये दिखेगा नहीं। कभी अचानक आ भी गए तो आपको लगेगा कि वो देखेंगे तो कहेंगे रबर बैंड लगा है, तो आप इस तरीके से लगा लेते हैं और फिर सारा काम कर लीजिए, आपको थोड़ा सा भी नीचे नहीं आएगा। आप इस तरीके से पतले वाले भी रबड़ को यूज कर सकते हैं। I hope आज का वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा, तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर।